90 सीटों पर जीत का दम भर रही आमादमी पार्टी कॉंग्रेस और बीजेपी पर साधा निशाना जीहां आपको बता दे कि छत्रजगर में इस साल के अंत तक विधान सबाचुना होने हैं सभी दलों के नेताओं के बीच कई मुद्दों को लेकर आरोप प्रत्या रोप का दोर शिरू हो गया है आमादमी पार्टी के प्रिदेश अध्यक्ष कोमल हुपेंडी ने भारतिय जंता पार्टी और कॉंग्रेस पर वादा पूरा नहीं करने का आरोप लगाया है आप पार्टी के इस बयाँ पर कॉंग्रेस ने पलटवार किया और जमीनी स्तर पर काम करने के सिला दी बीजेपि ने आप पार्टी को कॉंग्रेस की B-Teams बताया है कॉमल हुपेंडी ने कहा कि कॉंग्रेफ और ब्यज़ेपी चुनाव के समय जंता से कई तरह के वादे और खोशना करती है लेकिन सरकार बनने के बाद वादे पूरे नहीं करती हुपेंडी ने कहा कि दिल्ली और पंजाब में जैसे आम आदमी पार्टी के सरकार गारंटी देती है और काम करके डिखाती है इसी तरह के काम का 36 गड़ की जनता भी बड़े दिनों से इंतिजार कर रही है 36 गड़ के लिए गारंटी पत्र जारी का आम आदमी पार्टी ने दावा किया है कि शिक्षा स्वास्ट और युवाओं को रोजगार दिया जाएगा आपकी सरकार बनते ही सारे वादे पूरे करेंगे 36 गड़ में हर महीने 300 यूनिट मुफ्त बिजली देंगे 36 गड़ में 24 गड़े बिजली ने लेगी कोमल हुपेंडी ने दावा किया कि आम आदमी पार्टी का जो गारंटी पत्र है उससे आने वाले विधांसबत चुनाओं में एतिहासिक परिणाम देखने को मिलेगा कोमल हुपेंडी के आरोपो पर कॉंग्रेस मीडिया प्रमुह सुशील आनन्द शुकला ने पलड़ पार्ट किया है उन्होंने कहा आम आदमी पार्टी के पास राजनेतिक मुद्दो को लेकर कुछ कहने को नहीं है 36 गड़ में उनका कोई सिध्धान्त नहीं है नीती नहीं है, कारिकरता नहीं है, यहां तक की पार्टी का संगठन भी नहीं है आपके नेताओं और कारिकरताओं को मैं आमंत्रित करता हूँ यदि वह नहीं आना चाते तो वह अपने घर का पता लिख कर भेज़े जिसमें हम उन्हें कॉंग्रेस की पूरी हुई घोशनाएं लिख कर भेज़ेंगे सुशील आनंद शुकला ने दावा किया कि 36 में से 34 घोशनाएं कॉंग्रेस पार्टी ने पूरी कर ली है 36 गड़ में 54 अधि योजनाए 36 गड़ सरकार चुडा रही है आम आदमी पार्टी के लगाए आरोखों का भाजपा के प्रदेश मीडिया प्रभारी अमित चिम्नानी ने भी पूर्जोर जवाब दिया अमित चिम्नानी ने कहा आम आदमी पार्टी को सबसे पहले तो ये बताना चाहिए कि वह 36 गड़ में कॉंग्रेस के खिलाफ चुनाव लड़ रही है या भाजपा की बाते कर रही है इस तरह के बयान देकर ये साबित करते हैं कि ये कॉंग्रेस की बीटीन है क्योंकि 36 गड़ में इस वक्त शाषन कॉंग्रेस का है सवाल कॉंग्रेस पार्टी से होना चाहिए लेकिन सवाल बीजेपी पर उठाकर आम आदमी पार्टी ने ये साबित कर दिया है प्रदेश में कॉंग्रेस और बीजेपी के साथ अब आम आदमी पार्टी भी चुनावी मैदान में उतर गई है 19 अगस्त को 36 गड़ में टाउन हॉल समेलन में आम आदमी पार्टी के राष्टिय संयोजग अविन के जिवाल ने गैरेंटी कार ज़ारी किया था जिसमें कहीं तरह के बड़े-बड़े वादे किये गए हैं आप पार्टी के इस दाउने अन्य दलो में खल दली मचा दी है इस गारेंटी पत्र से ये साफ है कि आप पार्टी सभी 90 सीटों पर अपनी जीत की तैयारी में जुटी है जिसे लेकर शीष आला कमान से बूट स्टार्ट तक के कारिकर्टा अपनी तैयारी में जुट चुके है फिलाल आप इस खबर के बारे में क्या सोस्तों समस्ते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर विताईए निउस ड्रेस के से प्रिया